सावन को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। सावन को वैसे तो आप the month of saavan ही कह सकते हैं, क्योंकि जो सावन का महीना होता है उसके लिए इंग्लिश में कोई प्रॉपर वर्ड है नहीं, क्योंकि सावन का महीना जो है वो भारतीय कैलेंडर में ही है, इंग्लिश कैलेंडर में सावन का महीना होता ही नहीं है, तो इंग्लिश में कोई भी वर्ड नहीं है जो आपको एग्जैक्ट ये बता सके कि इससे सावन होता है। लेकिन आप सावन को Monsoon या rainy season कह सकते हैं, लेकिन ये इसका सही सावन का मतलब नहीं है। सावन की जगह पर आपको इंग्लिश में भी सावन ही बोलना पड़ेगा। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि भारत में सावन का महीना बारिश और हरियाली से भरा होता है, तो आप कह सकते हैं the month of monsoon या the saavan is full of rain and greenery in India. यानी कि यहाँ पर आप ये कह सकते हैं the month of monsoon या the month of saavan is full of rain and greenery in India. या अगर आप ये कहना चाहें कि सावन के दिनों में लोग कई त्योहारों में भगवान शिव की पूजा करते हैं, तो आप कह सकते हैं during the days of monsoon या during the days of saavan people worship Lord Shiva in many festivals. तो सावन को इंग्लिश में आप सावन भी कह सकते हैं या फिर Monsoon या the month of monsoon या rainy season कह सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।